फ्रेंड्स, आज मैं पनीर पकौड़े बनाने जा रही हूँ जो बिल्कुल कम तेल में मैं बनाऊँगी फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले paneer को आप अपने इच्छा अनुसार शेप में काट लीजिए। तो मैं लंबे लंबे शेप में काटी हूँ फ्रेंड्स। तो इसमें मैं सबसे पहले लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ी सी मैं हल्का नमक डालूँगी और इसे अच्छी तरीके से हाथ से मिक्स कर लीजिए और काफ़ी हल्के हाथ से मिक्स कीजिएगा, नहीं तो टूट जाएंगे फ्रेंड्स। तो काफ़ी हल्के हाथ से पहले इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। तो चलिए इसका घोल मैं तैयार करती हूँ। तो घोल तैयार करने के लिए मैं बेसन ली हूँ। तो आ, ये आधा कप बेसन मैं यूज कर रही हूँ फ्रेंड्स, एक कप भी बेसन नहीं है। तो इस बेसन में मैं थोड़ा सा मसाला मिक्स कर लेती हूँ। बहुत ही कम मसाले में इसे मैं पकौड़े तैयार करूँगी। और ये देखिए मैं स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डाली क्योंकि हल्का नमक मैं वहाँ paneer में भी दी हूँ। तो इसमें लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दी हूँ। और ये देखिए मैं गरम मसाला और चाट मसाला ये दोनों डालूँगी। यदि चाट मसाला है फ्रेंड्स तो इसे ज़रूर डालिए, नहीं है तो आप पाव Bhaji मसाला या सांभर मसाला भी दे सकते हैं, उससे भी काफ़ी टेस्टी लगती है। इससे ज़्यादा मसाला का मैं यूज नहीं करूँगी फ्रेंड्स। तो चलिए थोड़ा धीरे धीरे पानी डाल करके इसका पेस्ट में घोल में तैयार कर लेती हूँ। तो एक बार देने से क्या होगा कि हो सकते हैं आपके काफ़ी पतले भी हो सकते हैं, इसलिए थोड़े थोड़े पानी दे के ही तैयार कीजिए। तो काफ़ी अच्छा घोल तैयार हो चुकी है। तो लास्ट में मैं इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा डाल देती हूँ, जिससे फूले फूले मेरे paneer के पकौड़े बने और काफ़ी ही टेस्टी बनेगी फ्रेंड। तो ये देख सकते हैं कि मैं घुमा रही हूँ तो काफ़ी हल्के पेस्ट मेरे तैयार हो चुकी है घोल बेसन की। देखिए कितनी स्मूथ बन के निकल रही है, ना ही पतली है ना ही ज़्यादा गाढ़े है। तो चलिए मेरी नॉन स्टिक कढ़ाई गर्म हो चुकी है। देखिएगा मैं काफ़ी कम तेल में मैं इसे बना के तैयार करूँगी फ्रेंड। मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, बल्कि बहुत ही कम तेल में इसे मैं बना के तैयार करूँगी। तो चलिए मेरी तेल तो गर्म हो चुकी है और इसे मैं चारों तरफ फैला दी हूँ। और चलिए मैं घोल तो मेरी तैयार है। तो चलिए paneer में मैं इसे लपेट करके इसे डाल देती हूँ। एक एक करके इसी तरह से सारा मैं इसमें डाल देती हूँ। और थोड़ा सा जगह खाली छोड़ देना है क्योंकि कम तेल में इसे पकाया जा रहा है तो चलाने के लिए जगह भी होना चाहिए, इसलिए हल्का जगह मैं छोड़ दूँगी और आधा ही मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैं तेल को किस तरीके से चारों तरफ दे रही हूँ कढ़ाई को घुमा करके, जिससे सब तरफ उस तेल चले जाए और अच्छे तरीके से उतना ही तेल में मेरा ये paneer के पकौड़े तैयार हो जाए। ऐसी नहीं है फ्रेंड्स कि कम यदि तेल खाना मना है या कम तेल में खाना है तो हम अच्छे खाने नहीं खा सकते हैं। कम तेल में भी आप अच्छे खाने बना के तैयार कर सकते हैं और काफ़ी कम मसाले में भी तैयार कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं कि एक तरफ कलर जब चेंज हो गई है तो मैं इसे पलट दी हूँ।
दूसरी तरफ सेकाई हो रहा है, उसके पहले मैं चारों तरफ जो मेरा बेसन का लग गया है उसे मैं साइड कर दे रही हूँ, हटा दे रही हूँ खरोच करके। आप देख सकते हैं दूसरी तरफ भी मेरी कलर काफ़ी अच्छे तरीके से चेंज हो चुकी है। तो इसे मैं पलट देती हूँ। अब मैं इसे उतार दूँगी क्योंकि मेरे दोनों तरफ से अच्छे तरीके से पक गई है। इसी तरीके से मैं दो दूसरे बेसन का भी जो मेरे पकोड़े हैं paneer के, उसे भी मैं तल लेती हूँ। तो ये लीजिए, मैं पहले कोट को मैं बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से मैं दूसरा भी तलूँगी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितने अच्छे मेरे बन के तैयार हो चुकी है paneer के पकोड़े। सेकेंड राउंड बनाने के लिए आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि फिर से मैं एक चम्मच तेल डाली हूँ और कढ़ाई को चारों तरफ से घुमा दी हूँ, जिससे तेल सब तरफ लग जाए। इसी तरीके से बची हुई paneer के पकोड़े में तल लूँगी। तो चलिए सेकंड राउंड का भी paneer pakora मेरा तैयार हो चुका है। तो फर्स्ट राउंड का paneer pakora मैं इसी कढ़ाई में मिक्स कर दी हूँ और काफ़ी अच्छे तरीके से एक दो बार चलाने के बाद इसमें देखिए मैं आ, मिर्ची के पाउडर और साथ में थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से डाल रही हूँ, जिससे काफ़ी स्पाइसी और काफ़ी टेस्टी चटकदार बन के ये तैयार हो जाए फ्रेंड। तो चलिए मेरी ये रेसिपी तो तैयार हो गई है फ्रेंड। तो चलिए मेरी इस रेसिपी को आप लोग एंजॉय कीजिए। यदि पसंद आए फ्रेंड तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा फ्रेंड। फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलती हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care friend, bye, thank you.